जहन साथियों कैसे आप लोग उमीर करते हैं अच्छे होंगे आज हम लोग सामान दिन बिवीत के स्रीज में एक महत्वपोर टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है प्रमुक दिवस और उसे जुड़े प्रमुक तक थे आप किसी भरती परिच्छा के टारी कर रहे हैं अगर आप अंतिम रोप से अपना स्था निश्चित करना चाते हैं इन दो प्रश्णों की स्रीज को हमें आराम से पढ़कर तयार करना पड़ेगा और याद रखना होगा हमें सेलेक्षन कैसे लेना है उचलिए बिना देरी के अब हम लोग क्लास की सुरुवात करते हैं और बने रहेगा साधे नौ बजे अलारम लगा लिजिए पने फोन में पहला प्रश्ण है निम्नी कितमेशे किस नेता के जन दिन भारत में सिच्छक दिवस के रूपे मना जाता है पहला प्रश्ण है आपके सिच्छक से है मैं उमीद करता हूँ जो लोग इस वीडियो को पांच सितंबर को सिच्छक दिवस के रूप में मनाया जाता है और उन्हें भारत रत्न दिया गया था 1954 में उन्हें भारत रत्न भी दिया गया था यहां पे दो प्रश्ण आपके और तयार होंगे यह भारत के पहले उपराश्ट पती थे यह भारत के पहले उपराश्ट प बहुत है उनिक प्रस्ण है तो जो भारत का उपराष्ट पती होता है वही राशराषभा का पदेनसभंपति होता है 小िरम को सिटेक रूप में आगले प्र進 시청 की तरप आपने वीडियो को सियर जरू करिएगा मेरे आपसे निवेदन है जितनी गुरुप में आप हैं अपने फेस्बुक पे स्टेटस में हर जेगर शेयर कर दीजेगा अगला प्रशन आपके शामने है निम्न में से कौन सा दिवस अक्टूबर महिने में नहीं मना जद बहुत ही महत्तपूर है आज कल ट्रेंडिंग वाला प्रशन है आपने देखा होगा एकदम आसान प्रशन है लेकिन यहाँ पर नहीं पूछा है तो मैं उमीद करता हूँ जितनी लोग इस प्रशन को देखर हूं सबी लोग फटाबर समय को जबाब देना है दस से केंड्स समय है देके यहे दो को मनाया जाता है भारती या फीन डिवस आप लोगों ने एकदम आसानी शेयर पकड़ लिया कि बिश्व पर्यावरन दिवस है जो गलत है वही सही है यहां पर नहीं पूछा है तो इस प्रकाश प्रश्ण का उत्तर क्या होगा डीज को रेट एंसोर होगा जी यहां सिच्छक भरती के अगर आप तैयारी कर रहे हैं बिविद में एक दिवस से फिक्स है चाहे आप सिच्छक भरती इस चीविल परिच्छा किसी भी तैयारी कर रहे हों वहां से दिवस से दो प्रश्ण आपके फिक्स हैं मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्टिंग की तरफ चाहे तो इसकी इंसोर्ट रख सकते हैं दो अगले प्रश्ण की तरफ अगला पर्श्णा आप के सामने अंतराष्टी योग दिवस कमना जाता फटाफट कमेंड करिए और आप सिच्छक बनना चाहते हैं सरकारी सिच्छक तो भईया वीवित को तयार करिए क्योंकि त्स नमबर के वीवित आपके लिए काफी होगा अभी हाल ही में हाल ही में 11 दिसंबर 2014 को धान दीजेगा 11 कि दिसंबर कि दो हजार 2014 को यू ये नो में 79 अधिवेशन में कब यू एन ओ के कौन से अधिवेशन में कितने 177 देशों ने 21 जून को विश्व योग दिवस के रूप में मनाने की प्रस्ताव दिया इसलिए अंतराष्टी योग दिवस्यों प्रतिवर्ष 21 जून को मनाया जाता है एक माई को क्या मनाय जाता है इसका जबाब आप कमेंट बाक्स में जरू इस वीडियो को देख रहे हैं ठीक है एक माई को क्या मनाया जाता है फटाफट कमेंट करिएगा और जब आप जरूर दीजिएगा मैं आगे बट रहा हूं अगले प्रश्ण की तरफ कई चीजे मैंने आपको नहीं बताई है अगला प्रश्ण आपके सामने आपके डिस्प्ले पर है 15 जनवरी को क्या मनाया जाता है सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे कमेंट करके जबाद देंगे 15 जनवरी को क्या मनाया जाता है सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे कमेंट करके जबाद देंगे सभी साथी दिखे 15 जनवरी 15 जनवरी 2020 को ये पहला कितना मनाया गया 72 लिखते चलिएगा copy कलम लेकर बैठिएगा क्योंकि बहाई या selection वाली class है ठीक है बहत्तरों मा शेना दिवस मनाया गया ये प्रशना आपका त्यार तो 15 जनवरी को किस रूपे मनाया जाता है शेना दिवस के रूपे में मनाया जाता है और स्रम दिवस अभी ज़स्ट मैंने पूछा था तो एक मई को मनाया जाता है मकड संकरांती 14 जनवरी को मनाया जाता है गरतन दिवस 26 जनवरी को मनाया जाता है इस सिल्प्रकार एक प्रशन से आप कितने प्रशन तयार कर रहे हैं और ये आपके लिए करेंड भी बन गया कि 15 जनवरी को 2020 को कौन सा दिवस मनाया गया था 72 अब 2021 मे कौन सा मना जाएगा ती 70 वाँ इसलिए आपका एक और प्रशन तयार हो गया और मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रशन की तरफ आप वीडियो को जितना हो से के शेर करिएगा अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करिएगा लाइक करने का पैसा नह महत्तपूर प्रशन है तो मैं चाहूंगा जो लोग इस वीडियो को लाइक देख रहे हैं वे सभी फटाफट कमेंट करेंगे और कमेंट करके इस प्रशन का जवाब जरूर देंगे सभी साथी फटाफट कमेंट करें सभी साथी फटाफट कमेंट करें सभी साथी जो लोग करके वीडियो लाइब देख रहे हैं जरँ फटाफट कमेंट करके बताएं कि पुरुस दीवस कम मनाया नहीं मिला है लिकिन मैं बता रहा हूं अंतरराश्ति महिला दीवस आठ मार्च को मनाया जाता है तो पुरुस दीवस कम मना जाता है कॉट Ilkmal कर में राजनेतिक आर्थिक समाजिक उपलब्धियों के उपलब्च में प्रतिएक वर्ष आठ मार्च को अंतरराष्टी महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है लेकिन पुरुस दिवस कम मनाया जाता है जो लोगी वीडियो को लाइबे फड़ा फड़ बताएं कमेंड करके तो प्रते एक वर्ष उन्नाईश नवंबर को पुरुस दिवस मनाया जाता है जिहार लिख लीजेगा रट्टा मार लीजेगा पुरुस दिवस क्योंकि ऐसे प्रशनाव के परिक्ष्छा में आते हैं 10 दिसंबर को कोई लिखा रहे है 10 दिसंबर को तो 10 दिसंबर को मानवा दिकार दिवस है human right day है इसलिए यहाँ पर आपका यह गलत होगा सहुत्तर होगा उन्नाईश नॉमबर पुरुस दिवस उन्नाईश नॉमबर अंतराष्टी महिला दिवस आठ मार्च इससे अभी यह मानिता युन्यों से नहीं प्राप्त है ठीक इससे युन्यों से मानिता न भत्यपूर्ण है राष्टी युवा दिवस कब मनाया जाता है जो लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं सभी साथी फटाफट कमेंड करेंगे कमेंड करके इस दिए पर कई चीज़े आपके सामने है 15 जनवरी को सेना दिवस हो गया यह तो आपका अभी उपर मैंने बताया यह हो गया सेना दिवस अब बता ठाररे जनवरी 12 जनवरी इसका उत्तर क्यों होगा बारे जने होगा जितने लोगों इस प्रशन का उत्तर बारे जनवरी बताया है उन सभी के जबाप पूरी तरशेश रहे हैं बारे जनवरी स्का राइट एंसा def. वीडियो मारे फ तो याद रखेगा आप सभी साथी जो लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं ठीक है मैं आगे बढ़ रहा हूं सवामी भेका नेंजी का जो जन्म हुआ था वह 1863 में हुआ था कब 12 जनवरी 1863 को हुआ था इसी वद प्रति वर्थ 12 जनवरी को राष्टी युदा दिवस के मनाया जाता है सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे कमेंट करके बताएंगे कि किसान दिवस कब मनाया जाता है सभी साथी फटाफट कमेंट करें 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 सभी साथी फटाफट बैठे हैं और परिच्छा हाल में होते तो कैसे इसका जबाब देते वीडियो को शेयर जरू करिएगा अपने साथी मित्रों तो जरूर पहुचाईएगा गलत या सही जबाब भी जरूर दीजेगा देखे प्रतेक वर्थ 23 सितंबर को जी हाँ दोस्तों 23 सितंबर को चौदरी दिवस दिव्यांग दिवस मनाया जाता है और पांच दिशंबर को आपका मिर्दा दिवस मनाया जाता है मिर्दा दिवस मनाया जाता है यह दिवस आपके जो थे वो मैंने बता दिया 11 जुलाई को जन संख्या दिवस मनाया जाता है 10 दिशंबर को मानवादिकार दिवस मना दिवस यह के लिए महत्पूर्ण है तो भाईया इस तरह से रटा मारते चलिए यह की सेलेक्शन लेना है मैं आगे बढ़ना अगले पशनी की तरफ इस कीन सवर जरू क्लिक कर लीजेगा आप वीडियो को लाइक तो कर दीजिए पैसा नहीं कटेगा आपका वीडियो को शेयर कर दीजेगा आपकी जिम्हेदारी के इतनी मैने से मैं पढ़ा सकता हूँ तो क्या आपकी जिम्हेदारी नहीं बनती इस वीडियो को लोगों तो पोचाने का लाइक करेंगा उसे पैसा तो ना मुझे मिलेगा ना आपका कटेगा बाद में कोई देखेगा लाइका ठीक ठाक पड़ाया सर ने भारत में अल्वसंच्छत दिवस अधिकार कब मना जाता है एक यूनिक प्रस्ण है जो परिच्छा में आते हैं तो प्रहें लोग गलती कर जाते हैं इसलिए मैं चाहूंगा इस प्रस्ण का जबाब आप जरूर दीजेगा जो लोग इस वीडियो को लाइप देख रहे हैं 14 सितंबर को हिंदी दिवस मना जाता है 14 सितंबर की बात करें अगर हम 14 सितंबर की बात करें हम क्या करें 14 सितंबर को क्या है हिंदी दिवस कौनसा दिवस हिंदी दिवस मना जाता है ये भी अब रट्टा मार दीजेगा लेकिन अग संख्यक अधिकार दिवस कमना जाता है श बताई ये पड़ा पड़ा कमेंट करके देखिए यहाँ पर होगा 18 दिसंबर इसका राइट एंसर होगा 18 दिसंबर को प्रती वर्ष अलपसंख्यक अधिकार दिवस के रुप में मनाया जाता है जितने शाथियों इस प्रशन का उत्तर डी दिया है उनका सही है 5 सितंबर की ब पढ़िए कि चार के चारो बिकल्ब आपके क्लियर हो जाए बने कोई प्रशन ऐसा हो ही नहीं जो आपको नए एक प्रशन मैं आपसे पूछूंगा संस्कृत दिवस का मनाया जाता है संस्कृत दिवस तो कमेंट करके जबाब दीजेगा जो भी साथ इस वीडियो को रचार दिवस खटम हो जाएगा अगला परशन आपके बीच है कि निमली खितमेशे किसका मिलान सही नहीं नहीं है आज कर आपने देखा होगा नहीं है मतलब 3 सही नहीं है आपको वही ख्याद करना है निमकार में शील, कोण सा सही नहीं हो जो लोग उस वीडियो stopping देख रहे हैं the आफुन करिए इतना समय लेंगे बताईएं वतलब इतना समय लेंगे तो कैसे होगा अभी मैंने उपर बताया था क्या बताया था कि आ सरीन को मैंने बताया थाएक दिसमेंडर निया थाँ का इस लिए क्लत रहाए वही सई है यहाँ यहीं आपका गलत है यहीं क्लत को नहीं चुन नहीं तो इसलिए इस प्रशन का उत्तर क्या होगा 20 का right answer आ रहा है जो भी साथी नए आ रहे हैं वो अपनी वीडियो को जरूर सेयर करें आपकी जिम्मेदारी कम कम एक हजार लोगों तो पहुचा है आप लोग लाइक नहीं कर रहें मतलब इतना कहने पर भी आप लोग लाइक नहीं क्याते बिद्यामाई कसम में सभी लोग लाइक करें और अपने शभी साथी मित्रों को शेयर करें वार्टसेप पे डाल दें फेस्बूक पे जहां से के वो पहुचा दे अगला पशन आपके शामने है कौन सा ऐसा दिवस है जो हर वर्ष किसी निश्चित तिथी पर नहीं मना जाता एक अदम आसान प्रशन है मैंने कौन सा ऐसा दिवस है जो प्रतेक वर्ष एक निश्चित तिथी को नहीं मना जाता शभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे और कमेंट करके जबाब देंगे, अगर आप इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं, मैं मुईद करता हूँ, आप इस प्रशने का जबाब जरूर देंगे, शबी साती फटाफट कमेंट करेंगे, जो भी साती वीडियो को देख रहे हैं, शबी साती फटाफट कमेंट करेंग फिर बिस्पर्यावास, habited divas ठीक है, अब ये देखते हैं कब अंतराष्टी मिंत्रताध दिवस की बात करें थो 30 जुलाई कब है? 30 जुलाई को लेकिन बिस्पर्यावास, habited divas की बात करें तो यह डिसंबर, यह अक्टूबर महा का पर्थम सोमवार होता है किसका लिख लीजिएगा अक्टूबर महीने का पहला सोमवार क्या होता है पहला सोमवार इसलिए यही गलत है मतलब यही गलत है और जो गलत है वही सही है इस प्रश्ण का उत्तर आपका डी होगा जिन साथियों ने इस प्रश्ण का उत्तर डी दिया है उन सभी के जबा पू अगले पैशनी की तरफ आप लोग वीडियो को सेयर करिया बार-बार कहना है पड़ रह चली मैं नहीं कौंगा मानुमा दिकार दिवस कम मना जाता है मैंने उपर पढ़ाया है मैंने बताया है मैं उमीद करता हूँ अब इसमें गल्ती नहीं करेंगे तो सभी साती फटाफ़ क यह 10 दिसंबर एकदम रटा मार दीजिए एकदम रट लीजिए इसको यह परिछा में आना ही आना है इससे बाहर आपका कुछ नहीं आएगा जितना आज आज आप पढ़ेंगे 20 सुमानवा दिकार दिवस कम मना जाता है सेम प्रशन आपके शामने है तो भयां 10 दिसंबर इ सबी लोग कमेंट करके सफी मरों क्या मना जाता है अभी मेंने बताया था इन अगय में बढ़ रहा हूं आगले प्रश्ण की तरफ ठीक है चलिए हम आगे बढ़ रहे हैं चलिए अगला प्रश्ण आपके है अंतराष्टी मानवादिकार दीवस कब है अभी जस्ट मैंने बताया मैं उमीद करता हूं आप सभी लोग इस प्रश्ण का जबाब जरूर देंगे सभी लोग बताएं जो भी ला अक्टूबर 1945 को इसके स्थापना हुई थी 25 नूमर की बात करें तो अंतराष्टी महिला हिंसा उन्मूलन अंतराष्टी दियोस मना जाता है इस प्रश्ण का उत्तर क्या होगा एस का राइट एंसर होगा इस प्रश्ण का शही जबाब होगा जितने लोगों इस प्रश्ण तो एक नहीं तीन बार देखेगा एकदम रट्टा हो जाएगा ओजोन दिवस कब मनाया जाता है एकदम हलुआ प्रस्ण यह बार बार पर इच्छा में पूछा जाता है और जो बार बार पूछेगा में उमीद करता हूं गलती नहीं करेंगे बताई सभी साथी फटाबट क चलती है तो आपकी जिम्मेदारी है कि आप अपने मोबाइल में अलारम लगा लिजे रिमाइंडर लगा लिजे अगला प्रस्ण आपके सामने है अगले डिस्प्ले पर टाइगर परिजना के सुभारम कब की कि यह एक यूनिक प्रस्ण है और यह कई परिच्छों में पू दोस्तों अगले प्रस्ण आपके सामने है एक दिसंबर को किस रुपे मना जाता है फटाफट कमेंट करके जवाब दीजेगा जो लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं शबी साती फटाफट कमेंट करेंगे कमेंट करके जबाब देंगे सभी साथी क्यों कि मैं लगातार कई चीज़े आपको पढ़ाता रहा हूँ मैं उमीद करता हूँ कि अब आप लोग यहां से गलती नहीं करेंगे सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे Unisafdee कम ओप मना जाता है बाल दिवस कम नैटा है नौशेना दिवस कम आगे मैं इसको भी पढ़ोंगा लेकिन यहाँ पर क्या होगा 28 से दिवस एक तारीक को मना जाता है मैं ने उपर पहले कई बार बताया है और मैं उम्मीद करता हूँ आप यहाँ पे गलती नहीं करेंगे यूनिसेफ डेक क्या अभी उपर मैं इन सभी को बताऊंगा यूनिसेफ डेक कब है भारती बाशियो ना दिवस कब है अगर किशी को पता हो तो बताईए जो इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं इसका उत्तर तो यह सही है लेकिन बाल दिवस कब मना जाता है आपने कहा सर चौदा नॉम्बर को यूनिसेफ डेक का मना जाता है फटावट कमेंट करके बताईए जो लोग लाइब देख रहे है भारती नौसेनादिवस फटावट कमेंट करके बताएं जो लोग लोग देख रहे हैं भारती नौसेनादिवस का मना जाता है अरी मालेक आप लोग ऐसे प्रश्न को नहीं बताएंगे कौन बताएगा बताएं लाइब भया कमेंट करिए या आपकी जिम्हेदारी है यह हम आठिसे मनीं बताएंगे सभी लोग फटा फट कमेंट करेंगे कमेंट करके जबाब देंगे बताएगी सबी्हों फटावट कमेंट करेंगे डिलिशन करके दिसंबर ग्यारे दिसंबर युनिसेफ डे बाल दिवस चाउदा नौंबर एक दिसंबर मैं आगे बढ़ रहा हूँ आप वीडियो को शेयर करिए यार एक हजार लोगों तो पोचाई आपकी जिम्यदारी है एक हजार लोगों तो पोचाई चाहा जैसे आपके पास ट्विटर यूटूब इल रही दुर्गेश पर एक्स दिसंबर को आपको कुछ बताना है नहीं है बीस दिसंबर को क्या मना जाता है फटापट बताईए गौर्राया दिवस कौई सा दिवस गौर्राया दिवस दिकि मैं आपको इतना निचोड दे रहा हूं ने इससे लेकिन वीडियो को लाइक चरू कर दिजेगा याद की जिम्हेदारी है क्या है बीस दिसंबर मराश्टी मानोगता दिवस अंतराश्टी मानोगता दिवस बीस मार्च घौरया दिवस एक दिसंबर यहां पीसका उत्तर हो गया मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले पश्नी की दो अक्टूबर को अंतराश्टी अहिंसा दिवस घौसित की है शबी साथी फटा फट कॉमेंट करेंगे और जहीजिए के प्रष्न का जवाब चरूर देंगे शबी साथी फटा फट कमेंट करेए जो लोग वीडियो को लाइप देगा फटा पर करेंए देहां पर हमने बत सब्सक्राइब करेंगे कमेंट करके जबाब देंगे और अगर आपको अगर आपको ज़रुत लगती है तब आठ माई को किस रुक में मनाया जाता है शबी लोग फटा-फट कमेंट करेंगे कमेंट करने के बात बताएंगे बताईजिए भी लोग देखिए विस्वानक दिवस पूछा है इसके बारे में अगर किसी ने पढ़ा हो तो बताईए कि बिस्व मादक दिवस कम मनाया जाता है यह 14 अक्टूबर को मनाया जाता है कब 14 अक्टूबर को बिस्व दूर संचार दिवस कम मनाया जाता है यह 17 मई को मनाया जाता है यह कब मनाया जाता है 17 मई को मनाया जाता है यह सब रटा मारी है राष्ट मंडल खेल दिवस कम मनाया की दुतिर शोमवार ये मार्च का जहां दीजेगा ये मार्च का सेकेंड सेकेंड contin सेकेंड ATP मांच का सेकेंड MB 20 red cross दिवस वह 8 मैं को मना जाता है corona दिखी आपको मैंने सारे प्रश्णों को बता दिया चारो बिकल पमने आपको बता दिया अब आपकी जिम्मेदारी है like ठोको share ठोको यह आपकी जिम्मेदारी है ठीक है अगला प्रश्ण आपको समझ में आये उससे पहले मैंने आपको पूरा स्पष्ट बता दिया विस्व मानक डिवस 14 अक्टूबर को है विस्व दूर संचार 17 माई राष्ट मंदर मार्च का सेकंड मंडे विस्व रेट क्रास दिवस 8 माई को प्रतिवर्स मनाया जाता है मैं आगे बढ़ रहा अगले प्रश्ण की तरफ ठीक है किलिए रो रहा है ना समस में आ रहा है ना जी हाँ सिच्चगवर्ति लिखित परिच्छा की MCQ KBS DSSB सभी के लिए ये महत्तपूर्ण है मैं आगे बढ़ अगले प्रश्ण की तरफ आगला प्रश्ण आपके सामने है किस दीवन अंतराष्टी दिवस मनाया जाता है जो 37 वीडियो को लाइब देख रहे हैं वे सभी इस प्रश्ण का जबाब देंगे 30 जनवरी को क्या मना जाता इस दिन महत्मा गांदी के हत्या हुई थी एक मही को क्या मना जाता है कमेंट करके बताएगा मजदूर दिवस ठीक है 24 अक्टूबर को क्या मना जाता है फटाफट कमेंट करिएगा 30 जनवरी हो क्या है सहीद दिवस है या सहीदी दिवस है कमेंट करके जवाब दीजेगा और 1 माई को मजदूर दिवस है जैसा कि मैंने आपको बता दिया यहाँ पर मजदूर दिवस है ठीक 24 अक्टूबर क्या होगा कमेंट करके बताईएगा जी हाँ 24 अक्टूबर को क्या होगा जो लोग इस वीडियो को लाइब देख रहें फटाफट कमेंट करिएगा एक सहीद दिवस होता है 31 जनवरी है ध्यान दीजेगा 31 जनवरी को मनाया जाता है दूसरा 23 मार्च को एक सहीद दिवस है और एक सहीदी दिवस है कमेंट करके बताना है 24 अक्टूबर को युयन्नो दिवस मनाया तक दम राइट एंसवर यह मैंने उपर बताया था सोचिए कि मैं हर एक पशनी की चारो बिकल्ब की ब्याख्या कर रहा हूँ फिर भी आपके संख्याइत नहीं कम है पता नहीं क्यों कोई कमी लगे तो कमेंट जरू करिएगा मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले पशनी की तरफ प्रतिवस उभोकता दिवस कम मना जाता है जो लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं फटा फट कमेंट करें भोकता दिवस कम मना जाता है बताईए सभी लोग देखिए यहां पे दो चीज़े आती है मैं दोनों बताना चाहूंगा एक होता है बिश्व भोकता दिवस ध्यान दीजेगा आपे दो प्रशन आता है कहेंगे दुरगेश सर तो यही बताए थे लेकिन मैं चाहूंगा कि आप अच्छे से ज्यान ले अच्छे से ले क्योंकि आपको सलेक्शन लेना है आपको टाइम पास नहीं करना है डेली अब आपको बताईए फटाबट कमेंट करें सभी साथी बताई आपकी संख्या इतनी कम है मुझे तो लगता है देखे यह विश्व भोक्ता दिवस जो है यह 15 मार्च को है कब है यह 15 मार्च को है लेकिन राष्ट्य भोक्ता दिवस की बात करेंगा तो यह 24 दिसंबर को है क्या है 24 दिसंबर को है एकदम रट्टा मार दिजेगा लिख लीजेगा जो भी इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं सभी साथी 24 संबल क्या है राश्ट्य भोगता दोनों का अंतर मैंने बता दिया सभी लोग ध्यान से देखिएगा दोनों की परिच्छा में यार प्रशन कहां से आएगा ये किलियर ही नहीं उपाता ये प्रशन कहां से आएगा ये कौनसेप्ट ही किलियर नहीं उपाता इसके लिए हमने आपको क्या किया जो ये दिवस का कौनसेप्ट था न हमने ऐसा तोड़ दिया ये आपको कभी जीवन म तयार है आप लोग चलि मैं आगे बढ़ना अगले पश्ण की तरफ तयार हो जाए सभी साथी जो लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं तयार है आप लोग ट्यार सेयर तो कर दिजिए मालिक आप लोग को लगता होगा सेयर करेंगे तो सरजी को पैसा मिलता होगा ऐसा कुछ नहीं है अगला पशनाप के बीच है सायद आपको दिख रहा होगा प्रिथिवी दिवस कब मनाया जाता है जल्दी से पटा-पट कमेंट करिएगा और कमेंट करके बताएगे कि प्रिथिवी फटा-फट कमेंट करेंगे कमेंट करके जबाद दिजेगा प्रिथिवी दिवस कब मनाया जाता है फटा-पट कमेंट करिए सबी साथी चलिए देखिए धान से इस प्रिशन का उत्तर क्या होगा 22 अप्रेल यहां से देखिएगा मैं तीन डेट रिख रहा हूं 22 मार्च 22 अ पहले जल दिवस है थल दिवस है फिर 22 माई को जय विवित्ता यह तीनों डेट याद रखेगा अगर आपको क्योंकि यह एकदम यूनिक है जो परिक्षा में बार बार पूछा जाता है चाहे तो इसकी स्कीन सॉट करेंग या नहीं करेंगे लेकिन दिवस से इस बात की हम गारेंटी लेते हैं एक बहुत बाहर नहीं जायेगा जी यहाँ एक बहुत रहा हूं सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे कमेंट करके इस प्रशने का जवाब जरूर देंगे सभी साथी फटाफट कमेंट करिए जो लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं देखे यह मैंने उपर बताया था इसलिए यहाँ पे गलती आप कर ही नहीं सकते की कर सकते हैं आप पर्थम पर्यावरण दिवस देखे पर्थम पर्यावरण दिवस की अगर हम बात करें ठीक तो कम मना जाता है पर्थम पर्यावरण दिवस उननई सो तीहत्तर की पांच जून उननई सो बहत्तर को धान दीजेगा इस सम्मेलन में एक सम्मेलन का अजन किया गया, इस सम्मेलन की पहली ति जो थी, औनई 173 में 5 जून को प्रती वश्च बिस सुपारेवन दिवस मनाया जाने की संकल अपना शुरू की गई, इसलिए इस प्रशन का उत्तर, ये इसका राई रहे है, आप लोग गलती मत करियेग यहां पर गलती करिएगा यहां पर इसकी घोस्णा की गई थी मनाने का जो काम था वो 1973 से सुरू होता है इसलिए याद रखिएगा ठीक है इसलिए याद रखिएगा यहां पर 1973 होगा पांच जून को पराण दिवस मनाया जाता है पहली बार मानेवी परहावन सिल्ट समेलन में पांच जून 272 के इस्टाखो में समेलन का जून किया गया था इस समेलन में 5 जून को बिस्व पर्यावन दिवस मनाया जाने घोस्टना किया गया था इससलिए इस प्रश्ण का याद रखिएगा ठीक है कुछ लोग 74 बतारे द्यान से देख लीजेगा अपनी कि पहली बार तीहत्तर में मनाया गया था एक बार आप लोग और देख लीजिएगा जैसा कि हमें असपस्ट है आगे बढ़ रहे प्रस्टे की तरफ अगला है इसे बिश्व पर्याउन दिवस्ट मनाया जाता है एकदम यूनिक प्रस्ट है जो लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं कि आप लौग जितना पढ़ेंगे उससे बाहर नहीं आईगा हमने बता दिया था को पैसे बाहर नहीं आएगा एक यून के अगर हम बात करें तो ये है परियावरण दिवस्ट ठीक, 22 मही एगर होता तो ठीक था, 31 मही को 200 तबाखों निसेद दिवस के रुप में मनाया जाता है, इसलिए इस प्रशने का उत्तर ए है, जितने लोगों इस प्रशने का जवाब दिया, ए उनका सही है, क्योंकि मैंने आपको पताया, प्रदिर रात साड़े 9 बजे इलने भी दुरगेश पर, बीविद स्पेसल से चत बढ़ते लिखित परिछा की स्पेसल बैच फ्री चलेगी, मेरी द्वारा, जहां पे आप अपने शपनों को साकार करने के लागे बढ़ सकते हैं, इसलिए इस प्रशने का उत्तर क्या होगा, ए इसका राइट एंस हो रहे है, मैं साथी फटाफट कॉमेंट करेंगे, कमेंट करके जबाब देंगे, देखिए, एकदम हलुआ वाला प्रस्ना है, 22 मार्च की बात किया जाए, तो बहुत जो बाइस मार्च है, इस दिन क्या मना जाता है, जल दीवस, ठीक, 23 अप्रेल, 22 अप्रेल होता थल दीवस, यहां पर प्रस्न का उत्तर क्या होगा, फटाफट कमेंट करेंगे, जो लोग इस वीडियो को लाइब देकर, सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे, देखिए, 14 दिसंबर, इसका राइट एंस वर है, 14 दिसंबर सही है, देखिए, कि जो हमारे यहां उभोग की महत को बल देने के लि करेंगे, दुख द दिवस कम मना जाता है, कॉमेंट करके जवाब जरूर दीजिएगा, मैं आगे बढ़ रहा हूं, जल दिवस कम मना जाता है, फटाफट कमेंट करके जरूर बताइएगा, जल दिवस, लेके 8 मार्च अंतर राष्टी, महिला दिवस मनाया जाता है, 22 25 मार्च फटाफट कमेंट करिएगा 26 मार्च को क्या मना जाता है कमेंट करके बताइएगा 26 मार्च को क्या मना जाता है यहाँ पर इस परशने का उत्तर क्या होगा फटाफट कमेंट करिए अप लोग इतना लेट कमेंट करते परिछाहल में जाएंगे तो क्या होगा यह समझे परिछाहल में है यह क्लास है आपकी यहां पर देखे क्या होगा 22 मार्जी का सही जवाब कितनी बार हमने बताया उपर बताई रट जाना चाहिए मेरी क्लास पढ़ने के बाद अगर रटेन ऐसा हो जी नहीं सकता मैं आगे ब 32 में 1936 में इस समय भारत के लिए सोण जीता था मुने उलम्पिक खेलों में वो क्या किये थे हाकी में सोण पदक जीते थे कल हमने इसकी चर्चा की थी हाकी में सोण पदक जीते थे इसलिए मेजर ध्यान चंद के चंद दिवस पर प्रते एक वर्स खेल दिवस के रूप में मन मनाया जाता है 2 okt Rouba Italia को अहिंसा दीवस के रूप में मनाया जाता है 7ite7 mahatma-gaandhi का जन्द्यूस मना जाता है D toi recover gambling को अध्य mus मनाया जाता है comment करके जरू बताbelt ने ऐख से जोबी 7て simple देख रहे आप वीडियो को लाइक करिए गा यह निवेदा ने आप से जो भी साथिच वीडियो को देख रहे हैं लाइक करने के बाद शेयर जुरू करेंगे अगला परस्ट नहें अन्ताराष्थि योग दिवस्स कम मना जाता है फटाफट कॉमेंट करिएगा जो लोगूद कॉल्ड देख रहे हैं लुग फटाफट सोर के यहां पर सीरीद परती हैं अंत्री गळाद गापको सबसे बड़ा दीन करका पर होता है तो ना लिखना चाहीं लिख लिजेगा तेरा घंटा चालिस मिनःट का दिन होता है जी हां और 10 घंटा 10 घंटा 10 घंटा 20 मिनट की रात होती है कब 21 जुन को इसलिए प्रतिये कुवर्स ठीक प्रतिये कुवर्स तो आप इस बात की गरेंटी लेंगे कि हां इससे जितना मैं पढ़ाया उससे बाहर आपके परिच्छा प्रस्ट नहीं आएगा ठीक है अभी तक रिप्लाई सिलीं नहीं आया कॉल से सभी का रिप्लाई मिलेगा सभी साती परिच्छा में बैस्त थे इसलिए सभी के मैसेज का का रिप्लाई जी यहां जिन सातियों ने आफिस में सिक्स त्री जीरो सिक्स त्री डवल फोर त्री सिक्सेबन पर वाट्सेप क्या होगा सभी बैस्त थे कॉल से सभी का रिप्लाई जरूर मिलेगा मैं आगे बढ़ रहा हो कि प्रस्ट कि तरफ देखिए भारत में दिन रात साड़े 9 बजे इर लरनी बिद्रगेश पर लाइब चलती है बनाना है सिच्छक आपको सरकारी सिच्छक के लिए क्लास है तो आप भी संख्या 1000 से उपर पहुचाइए यह आपकी जिम्मेदारी है जितना मेरा हो सकता है मैं आपके लिए पूरे दिन मैं एक एक ट 28 फरवरी को क्योंकि यहां चंद्र सेकर विक्टर रमन ने रमन प्रभाव जी हां रमन प्रभाव ध्यान दीजेगा यह प्रस्ने यह भी पूछ सकता किस लिए क्योंकि आजकर प्रस्ने का ट्रेंड बदल रहा है रमन प्रभाव की खोज की थी और इस खोज के लिए उन्हे 1930 का भौतिकी का नोबल मिला था कब 1930 में भौतिकी का नोबल भी मिला था ये लिखिएगा जी हाँ नहीं तो आप मत कहिएगा भौतिकी का नोबल भी मिला था उन्हें उन्हें क्या मिला था इसका नोबल भी पुरुषकार भी मिला हुआ था और इसी वर्स भाउती की विज्ञान के जो नॉबिल प्रुसकाल भीज़त थे गटन रमन के रमन प्रभाव के बढ़ प्रतीए गात राष्टी बिघ्ञायन दिवस के रुप में मना जाता है कि ढोशने की तरफ ए तो Nej शबी साथी फटावर्ट कमेंड करते रहें और अब प्रश्ण को बताएं राष्टी विज्ञान दिवस कमना जाता है फटावर्ट कमेंड करिए यहां पर एक प्रश्ण पूछा जाता है जो आपके परिच्छा में आता है ध्यान दिजेगा क्योंकि यहां से प्रश्ण कराता है तो प्रहें लोग गलती कर जाते हैं ध्यान दिजेगा यह प्रश्ण काफी बार परिच्छा में पूछा जा चुका है मेटरिकल पोटैकाल का संवन किस से है तो भहिया ओज्टोण च्छै से है किस से है ओज्टोण च्छै से है ठीक ओज्टोण च्छै के लिए कब online dc 1994 के लिया गया था लेकिन यह हुआ था मेट्रिकल प्रोटोकाल ये कब हुआ था 1987 से बन हुआ था लेकिन 16 सितंबर को अंतराष्टी ओजोन सरच्षण दिवस की रूप में मनाया जाएगा प्रतिवर्थ यह कब लिया गया था यह उद्घोषणा 19 19 दिशंबर कब 19 दिशंबर 1994 को की गई थी एक महत्रपूर बात है एक लोग ध्यान से देखिएगा कि 20 ओजोन 6 दिवस जो होता है प्रतिवक्स 16 सितंबर को मनाया जाता है यह मेट्रिकल प्रोटोकाल हस्ताचड की यह जिसके तहत ओजोन परत को नश्ठोने से बचाने पर 1997 में यह पूछा जा चुका है मैट्रियल प्रोटोकाल का संबन किस से लेकिन 19 दिसंबर 1994 से प्रतियक वर्ष 16 सितंबर को ओजोन 6 दिवस के रूप में मनाया जाने को दोशना की गई मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले पश्णी की तरफ क्या वीडियो को शेयर करेंगे अग अगले पश्णी की तरफ कौन सा दिवस अक्टूबर महिने में नहीं मनाया था सोचली वाली बात है यह उपर मैंने भी पढ़ाया था ध्यान से अगर जिसने पढ़ा होगा वह जरूर इस पश्णे का जबाब देगा कि जो वाइस यना दिवस का मना जाता है मैंने उपर प प्रश्ण है उपर मैंने इस प्रश्ण को पढ़ाया था मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्ण की तरफ कि अलफसंक्यक अधिकार दिवस यह मैंने उपर पढ़ाया था मैं उमीद करता हूं कि जितने लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं वह सभी लोग फट 1992 कौन यू यह नो कौन यू यह नो अठादीसम्बर 1992 से प्रतेक वर्श 18 दिसंबर को राष्टी अलफसंक्यक कि अथारे सितंबर से न इसमबर से यहां पिया गलत दे रहा है यहां पर देखे गलत होगया यहां पे चारव गलत गलत है वेकि 18 दिशंबर से प्रतेक वर्स अलफसंख्यक अधिकार दिवस्ट के रूप में मनाया जाता है इसलिए इस प्रशन का उत्तर 8 दिशंबर होगा जहां पर बिकल्प में नहीं है सितंबर टाइप हो गया है 18 दिशंबर होगा क्या होगा 18 दिशंबर होगा मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले पैसने की तरफ शहीदी दिवस कमनाया था फटाफट कमेंट करके बताएगा शहीदी दिवस कम मनाया जाता है जो लोग वीडियो को लाइप देख रहे हैं फटाफट कमेंट करके बताएग देखे, दो बात है, मैं आज आपको clear कर दे रहा हूँ, एक होता है, शहीदी, दिवस, दूसरा होता है, शहीद दिवस, कहेंगे सर, दोनों तो एक ही जानते थे, आपको पता होना चाहिए, ये दोनों अलग-अलग हैं, और देखे, डेली क्लास के लिए आप टेलिग्राम जो जलती है, उसके लिए आप इस नंबर पर WhatsApp करके, आप जानकारी ले सकते हैं, क्योंकि मेरा क्लास तो free मिलेगा, देखे, सहीदी दिवस क्या होता है, इसके बारे मैं आपको थोड़ा सा बताना जरूर चाहूंगा, क्योंकि 30 जनवरी घटना है, 30 जनवरी 1948 को, नातुराम गो इसलिए भगत सिंग, राजगुरू, राजगुरू, और भगत सिंग, राजगुरू, और कोंताहा, देखे भागत सिंग, राजगू, शुखदेव, इन तीनों को ःज configur मिले इसलिए शहीद दिवस 23 मार्च में जाता है, इसलिए भी बूमा हो जाएं याद रखिएगा शबी साथी जो लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं तो एक बाद ध्यान से देखिएगा वेकि ये गलती भविश्चे मत करिएगा मेरी आपसे निवेदन है वेकि प्राइयर लोग ऐसे प्रश्णों में गलती कर देते हैं और उन्हें बा बात आप लोग अच्छी तरह से जानते रहेगा वोगि हो सकता है आप लोग लगातार पढ़ रहे होंगे इलनी भी दुर्गेश पर होंगे ऐसे प्रश्ण की सीरीज आपको इलनी भी दुर्गेश पर जरू मिलती रहेगी प्राया परिच्छा में लोग गलती करते हैं यह प्रश्ण आपने साथ कुछ लोगों ने पहली बार सुना होगा जो इलनी में दुर्गेश में पहले पढ़ रहा होंगे उनको मैंने पहले भी दोनों चीजे पढ़ाया था मैं आगे बढ़ रहा हो गले पश्णी की तरफ आपकी जीमेदार यह वीडियो को लोगों तक पहु करिए सहीधी दिवस मैंने उपर बताया महत्मा गांधी की हत्त्या हो गई थी उन्हें सौन तालिस में ना थो राम गोट से ने गोली मार्क कर दिए उस दिन सहीधी दिवस के रूप में मनाया जाता है साथी लोग फड़ावट कमें करिए राष्टी इवा दिवस का मनाया मैंने उपर एकदम पूरा असपस्ट बता दिया था एकदम असपस्ट क्या बताया था 22 मार्च 22 अप्रेल 22 मई एकदम रट लीजिएगा ठीक बताई क्या होगा तो यहां देखिए जल थल जैव बिवित्ता एकदम रट्टा माल लीजिएगा 11 जुलाई जन संख्या 11 जुलाई क्या होगी जन संख्या दिवस अब इस प्रेशन का उत्तर क्या होगा 22 अप्रेल एकदम राइट एंस वर 20 का सही जवाब है समझ में आ रहा है न आप लोग को अगर आ रहा है तो भीया जबाब दीजे गलत सही सभी को जवाब देना चाहिए आप जि जन पुर जन पर से हूँ इसे सिराजे हिंद कहते हैं आप अपने जिले की बिसेस्ता बताईएगा जहां कि मक्का मूली दोनों प्रशिद्ध है राष्टी एकी करण एकता दिवस का मना जाता है यह मैंने उपर पढ़ाया था मैं उमीद करता हूं कि अब आप इस प्रशन क दिवस के रूप में मनाया जाता है नो जनवरी को प्रवासित दिवस के रूप में मनाया जाता है अब बढ़ाइब करके जो वीडियो को लाइब देखना बताईए कि राष्टी एकता दिवस जो मना जाता है वो 31 अक्टूबर को किसको 31 अक्टूबर को यह पर आप इंद्धा गांधी की अ कि इंद्रा गांधी की कि मृत्ति हुई थी कि मृत्ति हुई थी ठीक है कि 31 अक्टूबर को किलियर हुआ आपका ज्यान दीजेगा 31 अक्टूबर कि मैं अगे बढ़ रहा हुए प्रश्ण की तरफ चली बहुत अच्छा लगा आप लग जिलों से हैं पर्थम विश्टू परावन दिवस कम बनाया गया तब ही जश्ट उपर मैंने बताया था फिर दुबारा प्रश्णा आ गया ठीक उपर मैंने बताया था कि 72 माय सो 73 में मनाया गया तो उपर मैंने आपको बता दिया था जो इस्टाटिन से देख रहोंगे जो विश्टू परावन दिवस होता है इसकी स्था अपना सभूत राश्ट महासभा के द्वारा किया गया था पांच जून 1972 के स्वीडन के अपिस्ट परावन दिवस को 173 मनाया गया तब से लेकर प्रतेक पांच जून को परावन दिवस के रूप में मनाया जाता है उपर मैंने इसको असपश्ट कर दिया था ठीक मैने उपर एकदम असपश्ट कर दिया था अच्छा यंपी से भी हैं बहुत बहुत धन्यवाद कर है बदोरीस मेला जाता है मैंने उपर पूछा था आप लोग कमेंड गर के बताएगा पूरुश दिवस कमेंड या जाता है मैंने उपर इसके बारे में बताया था सभी लोग फटावर कमेंट करिए सभी साथी फटावर कमेंट करिए घृबर मैंने बता दिया था थीक है मैं आगे बट्रोंग लें पर शिटी तरफ चलिए राय बरेली से भी हैं महादेव की नगरी चलिए यहां पर ध्यान दिजिएगा अंतराष्टी मानवादिकार दिवस दस दिसंबर को मैंने बताया था उपर ठीक है अब वीडियो को सेयर भी करते रही है आप लोग दिसंबर को मनाया था मैंने उपर बता दिया इसलिए आप इसको थोड़ा समय तेजी से बलाऊंगा उभगता दिवस का मनाया था है फ्लावट कमेंट करिएगा पंद्रमार्च को राष्टी अंतराष्टी दोनों मैंने इसके बता दिया था इसलिए जो वीडियो को लाइब देख रहे होंगे उनका ये किलियर हो गया होगा ठीक है जहां पी देख रहे हैं आप लोग वीडियो को अपने ग्रूप में जरूरा लिएग अपने जीले में चलिए आज के लिए इतना ही बहुत बहुत धन्यवा एक वो भुकता दिवस के बारे मैंने दो बाते बताई थी साध आपको दोनों याद होगा एक राष्टी था एक अंतराष्टी था ठीक तो राष्टी अंतराष्टी दोनों मैंने बता दिया था यह क्लास आपको पर इस्टाग्राम इलेनी बिद्रगेश मेरी विक्तिगत आडिया दुर्गेश के नाम से इस्टाग्राम पर ट्वीटर इलेनी बिद्रगेश और फिश्बुक पर अगर आपको ओनलाइन क्लास या नोट से कोई जानगारी चाहिए इस नंबर पर वाट्शेप कर सकते हैं इल क्लास और भी महतरीन होगी कल एक और टापिक लेकर आएंगे जहां से आपके आने वाले प्रश्ण को पूरा क्लियर कर देंगे और हम आपको सरकार इसी चक बना कर छोड़ेंगे बस आपका साथ इसी तरह से बना रहे और संदीब जी एच्छ है बहुत बहुत धन्यवाद चलिए वीडियो को शेर करिएगा अगर आपको बहतर लगे तो लाइक करिएगा और प्रदिन साड़े नौ बजे अपने सभी साथी मित्रों के साथ आ दियेगा सिच्छक भरती की महागाता सिरी जब आपकी बारी सिच्छक बनने की अगर आपको सरकारी सिच्छक बनना है तो प्रदिन साड़े नौ बजे अपने मुबाइल पर एलारम लगा लिजेगा और आईएगा लाइब फिर मिलते हैं अगले सेशन में अगले एक नई सिरीज के साथ और कल की टॉपिक आपके लिए भैतरी इन टॉपिक होगी यूँकि कोल हम लोग आगे चलेंगे और अप करके तथ्य को शमझेंगे एक तथ्य को पढ़ेंगे कि अब आपकी बारी है सरकारी नौकरी की और आप मेहनत करेंगे तो चरूर आएगा ठीक है हां लिंक जो आपका रिप्लाई है वो कफी मैसेज जादा हो गया है इसे रिप्लाई आपको कल से मिलना सुरू हो जाएगा इसके लिए हम चमा चाहते क्योंकि आप लोग वाटसेप करते कि कितना जादा मैसेज आता है ठीक है बहुत धन्यवाद आपको टॉपिक जो होता है कल सुबह मैं निश्चित कर पाऊंगा क्योंकि आज हमारा सर बहुत पेन हो रहा है लेकिन अब कल हम लोग देखेंगे मनी का जै बहुत बहुत धन्यवाद आपका आपका को को करा जार चालोंग town की कौन से जादा तो मुझे सोचना पढ़ेगा ने ऐसांBut पिद्दमाई कसम रोज दिया गए ठीक है तो सिल जी बहुत बहुत धन्यवाद जरूर होगी हमें कोई पाधी न दिलवाई लेकिन सेलेक्शन आपका जरूर होगा ठीक है बहुत धन्यवाद आपका अच्छी जी लोगों तो पूछाय करी आपकी भी जिम्मेदारी होती है ज चलते हैं बाइब चलते हैं है मेरा हो गया है चलते हैं जायंद